केकियार और गुज्राट टाइटन्स के बीच IPL 2023 के तेरवे मैच में रिंकु सिंग ने यश दयाल के ओर में लगातार पांच छक्के जड़कर कोलकाता को जीत दिलाई थी पांच छक्के खाने के बाद यश मैदान पर काफी ज़ादा एमोशनल हो गए थी यश के पिता चंदरपाल दयाल को जैसे ही उनके करीबी लोगों से पता चला कि यश को टेलीवीजन पर आसू बहाते हुए देखा गया था चंदरपाल दयाल ने बेटे की मदद करने के लिए कदम बढ़ाने का फैसला किया इंडियन एक्सप्रेस से बाचीत के दौरान यश के पिता का दर्द छलका है यश के पिता ने कहा मैंने बेटे से फोन पर कहा घबराना या डरना नहीं है क्रिकेट में ऐसा होना कोई नई बात नहीं है गेंदबाजों को पहले भी पिताई हो चुकी है ऐसा दिगज गेंदबाजों के साथ भी हो चुका है कड़ी महनत करो और देखो कि तुमने कहां गलतियां की याद रखना क्रिकेट में ऐसा पहली बार नहीं हुआ है मलिंगा प्रोड जैसे बड़े गेंदबाज भी इस स्थिती से गुजर चुके है वही केकेयार ने अपने ओफिशल ट्विटर अकाउंट से पोस्ट करते हुए लिखा शिनप लैट बस एक मुश्किल दिन था ऐसा क्रिकेट के सर्वशेष्ट खिलाडियों के साथ भी हो चुका है तुम एक चैंपियन हो यश और जबरजस्त वापसी करोगे